नमस्कार, Final Post में आपका स्वागत है। आने वाले समय में जो पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं, उसकी बड़ी सरगर्मी से तैयारी सभी पार्टियां कर रही हैं और सभी पार्टियां अपने अपने लुभावने वादों के साथ चुनावी मैदान में कूद पड़ी हैं। हाल ही में जो चुनाव हो रहे हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो आकर्षक या कहे कि जो है दिलचस्प चुनाव जो है वो यूपी का ही देखा जा रहा है। माना जाता है कि जो सबसे ज़्यादा विधानसभा सीटें हैं वो यूपी से आती हैं और यूपी से जो ज़्यादा सीटें ले जाता है मुख्यमंत्री वहीं का होता है, उन्हीं की पार्टी का होता है। तो इन चीज़ों को देखते हुए यूपी उत्तर प्रदेश का चुनाव बहुत ही ज़बरदस्त बन गया है। BJP ने, भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसी पिच तैयार कर दी है हिंदुत्व की कि अब सब पार्टियां उस पिच पर आके खेलने को तैयार हो गई हैं। जहां तक यूपी में अन्य पार्टियों का सवाल है तो Congress ना के बराबर है, वो अपना जनाधार तकरीबन खो चुकी है। बीएसपी कहीं नहीं दिखाई देती। अभी जो आप पार्टी है वह भी अपना पुरजोर कोशिश कर रही है चुनावी जुमलों और लुभावने वादों के साथ। इसके साथ ही जो ओवैसी हैं वो भी अपनी जोर आजमाइश में लगे हुए हैं यूपी में। चाहे कोई भी पार्टियां हों, उनका अस्तित्व या तो ना के बराबर है या है तो उसको वो किस तरह बचाए इस चीज़ पे लगे हुए हैं। और अन्य पार्टियों के चुनाव प्रचार और उनके कार्यकर्ताओं का जोश देखते हुए यही लगता है कि आने वाले समय में यूपी में सिर्फ दो पार्टियां ही रहेंगी जिनका सीधा मुकाबला होगा, और वो पार्टी होगी समाजवादी पार्टी और BJP, भारतीय जनता पार्टी। जो अभी जो मुख्यमंत्री का चेहरा है इन्हीं दो पार्टियों के पास है। हालांकि बीएसपी की जो मायावती हैं वो भी मुख्यमंत्री का चेहरा है, लेकिन बीएसपी का जनाधार इतना अब नहीं लग रहा, क्योंकि BJP द्वारा चलाए गए जो योजनाएं हैं, कल्याणकारी योजनाएं हैं, उनका प्रभाव जो है ओबीसी, एससी, एसटी पर बहुत ज़्यादा पड़ा है और बहुत सारा तबका जो है वो कहीं ना कहीं BJP की तरफ शिफ्ट हो गया है। और यह देखा भी जा रहा है कि इसी वजह से BJP ने पिछले साल भी तीन सौ से ज़्यादा सीटें प्राप्त की और इस साल भी तीन सौ से ज़्यादा सीटें पाने का दावा कर रही है। हालांकि कुछ मुस्लिम पार्टियों के कूदने से, जैसे ए एम I am है, इनके कूदने से और जो मुस्लिम पार्टी मानी जाती है B S P, आप पार्टी जो मुस्लिम पार्टीज़ को समर्थन देती है B S P, कहीं ना कहीं मुस्लिम वोटिंग, मुस्लिम वोटरों का बिखराव या उनका बंटवारा एक अप्रत्यक्ष रूप में BJP को ही फायदा पहुंचाने वाली है। एक दिलचस्प बात यह है कि वो समाजवादी पार्टी जो राम मंदिर के निर्माण के समय मुलायम सिंह जो मुखिया थे उस टाइम कार सेवकों पे गोली चलवाते हैं, कहीं अगर रेप होता है और उनके द्वारा ये बयान होता है कि बच्चों से गलती हो जाती है, अखिलेश द्वारा जो है सिर्फ मुस्लिम मतदाताओं का उपयोग करना और जीतने के बाद उनको एक दरकिनार कर देना, तो इन सब चीज़ों को देखते हुए हिंदू कहीं ना कहीं उनसे दूरी बनाए हुए है। यही कारण है कि लाल टोपी पहने पहले जो समाजवादी पार्टी के नेता लोग, जो उनके कार्यकर्ता जो गुंडागर्दी करते थे, अब कहीं ना कहीं उनको भी ऐसा लगने लगा है कि गुंडागर्दी से काम नहीं चलेगा, थोड़ा भगवान का भजन पूजन भी करना चाहिए। और इसका श्रेय जाता है BJP को, भारतीय जनता पार्टी को, जिसने एक हिंदुत्व का मुद्दा ऐसा उठाया और सभी हिंदुओं को एकजुट करने में अपनी भूमिका निभाई। मगर आज समाजवादी पार्टी ममता के नक्शे कदम पर चलकर, जैसे ममता जो है वहाँ दुर्गा पूजा नहीं होने देती थी, वहाँ पर जो है हिंदुओं के प्रोग्राम नहीं होने देती थी, वहाँ पर मुसलमानों के हर कार्य किए जाते थे, परंतु जब जो जो चुनावी दिन नज़दीक आने लगे, ममित ममता ने भी पैतरा अपनाया। कभी चंडी पूजा करती थी, कभी लक्ष्मी पूजा करती थी, कभी दुर्गा की पूजा करती थी और जगह जगह मंदिरों में जाना शुरू किया, तो उसका एक प्रभाव एक जनमानस पे पड़ा। तो यही अब अखिलेश जी कर रहे हैं। अब उनको जो है कृष्ण जी भी याद आ रहे हैं। उनका कहना है कि कृष्ण जो है वो यदुवंशी थे, तो इसलिए जितने जो यादव हैं वो सब उनके साथ हैं, कोई उनसे दूर नहीं जाएगा। और जहाँ तक BJP की बात है तो BJP का नारा है अयोध्या, काशी और मथुरा हमारा है। अयोध्या तो हमने मंदिर बना दिया, काशी का पुनर्निर्माण व उसका जीर्णोद्धार कर दिया, अब मथुरा की बारी है। तो कहीं ना कहीं BJP द्वारा एक उस कमज़ोर कड़ी को छूना मथुरा के बहाने, क्योंकि BJP को कहीं ना कहीं लगता है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में वह कमज़ोर पड़ती दिख रही है। यहाँ तक कि एक राज्यसभा सांसद हैं उन BJP के, उनका ये कहना कि मुझे सपने में आए कृष्ण जी और उन्होंने कहा कि जो है आ, आ, योगी जी को मथुरा से ही के लड़वाना चाहिए। तो ये सब बातें जो है अभी एक धर्म के आधार पे या जो है भगवान को बीच में लाके या ईश्वर को बीच में लाके वो अपने जो है लोगों की आस्था को जागरूक करके उनको अपने फेवर में करना, तो ये एक जो ये जो पिच जो तैयार की है, ये जिस पे वो BJP खेल रही है, तो वो पिच बनाई हुई जो है वो BJP की है और उस पे धीरे धीरे सब खेलने आ रहे हैं। तो मैं हमारा कहने का मतलब ये है कि अब सबको पता लग गया कि बिना हिंदू के कोई पार्टी जीत नहीं सकती और जो हिंदू है वो कहीं ना कहीं अभी तक उनको ठगा ही गया है। और ख़ास करके जो अगड़ी जाति के ब्राह्मण हो, राजपूत हो और क्षत्रिय हो, इस तरह के जितने हैं उनको कभी किसी ने इतनी तवज्जो नहीं दी। जहाँ तक अखिलेश की बात है तो अखिलेश कभी तो परशुराम का फरसा लगाते हैं, कभी जो है यदु कृष्ण जी के यदुवंशी होने की बात करते हैं और और यहाँ तक कि ये कह देते हैं कि ये राम मंदिर अगर हमारी सरकार होती तो एक साल में तैयार कर देते हम लोग। तो ये कहते हुए उनको शर्म आनी चाहिए अखिलेश जी को। ये वही अखिलेश जी हैं जिनकी सरकार जो नौ अक्टूबर दो हज़ार तेरह में इनके जो निजी सचिव थे मिश्र मिश्रा जी, उनके द्वारा एक चिट्ठी लिखी जाती है मुख्यमंत्री अखिलेश जी को कि जिस तरह सोमनाथ का जीर्णोद्धार किया गया, उसका पुनर्निर्माण कानून बनाकर किया गया, इसी तरह हमें राम मंदिर का भी पुनर्निर्माण करना चाहिए। उस बात पे ये अखिलेश जी इतने भड़क गए कि इन्होंने उनको साइडलाइन कर दिया, उनको पद से मुक्त कर दिया। तो ये वही अखिलेश जी हैं। अभी अखिलेश जी का भाषण सुने तो आपको एक बड़ी दिलचस्प बात नज़र आएगी। इनका जो भाषण है वो हर एक भाषण की शुरुआत हिंदुत्व से होती है, उसके बाद हिंदू मुसलमान पे चली जाती है, हिंदू मुसलमान से होते हुए जिन्ना पे चली जाती है और जिन्ना के बाद वो सीधे लादेन पे चली जाती है। तो इनकी जो मानसिकता है वो अभी भी जिन्ना और लादेन पे ही है। जो हिंदुत्व छवि वाली पार्टी थी ये भी कहीं ना कहीं जाके Congress से मिलते। ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हुआ है, BJP भी कई बार जो है इस तरह के गठबंधन कर चुकी है। उसका उदाहरण है जैसे कश्मीर में पी डी पी के साथ गठबंधन। राजनीति को इसलिए कहा जाता है जिसमें कोई नीति नहीं वही राजनीति है। हम ये नहीं कहते कि आप BJP को वोट दें या SP को दें, बीएसपी को दें, मगर इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें। तो इसलिए आने वाले समय में यूपी में जो चुनाव है उसमें आगे क्या होगा या आगे की परिस्थिति क्या रहेगी, क्या B S P भी उभर के आएगी, क्या आम आम आदमी पार्टी भी उभर के आएगी। जहाँ तक आम आदमी पार्टी की बात है तो ये तो वादे और लो, लोक लुभावन नारों पे ही चलती है। हालांकि आम आदमी पार्टी ने देश को एक चीज़ तो दी है, और वो चीज़ है कि इन्होंने जैसे कंज्यूमर प्रोडक्ट्स में एक स्कीम चलती है, direct benefit to the consumer, जो बेनिफिट है वो सीधे ग्राहक को देना चाहिए। तो जैसे आप कोई पेस्ट खरीदते हैं उसके साथ ब्रश मिलता है, इसी तरह केजरीवाल ने एक स्कीम शुरू की कि जैसे आप हमें वोट दीजिए, हम तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देंगे, हम आपको पानी फ्री देंगे, हम आपको इंटरनेट सुविधा फ्री देंगे। तो यही कारण है, विकास करे ना करे, लेकिन देश की जनता को सिर्फ फ्री की चाहिए। आने वाले समय में जनता को, वोटर को, वहाँ के हर एक व्यक्ति को, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, उसको ये समझना पड़ेगा कि अगर पार्टी हमें फ्री दे रही है तो क्या फ्री के साथ विकास कार्य भी करेगी। यह सोचकर ही हर एक वोटर को अपना आत्ममंथन करके वोट अपना किसको देना है, किस पार्टी को जो है सत्ता में लाना है, यह सोचना आज की स्थिति में बहुत आवश्यक है। इन्हीं शब्दों के साथ अनिल कुमार Final Post से।